Hey there, welcome back to our channel NA classroom. आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है valentine's डे। वैलेंटाइंस डे इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि वैलेंटाइंस डे क्या होता है, वैलेंटाइंस डे क्यों मनाया जाता है और वैलेंटाइंस डे कब मनाया जाता है। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि वैलेंटाइंस डे कब मनाया जाता है। वैसे वैलेंटाइंस वीक में बहुत सारे डेज़ मनाए जाते हैं, chocolates, candies, flowers, teddy, promise, बहुत सारी चीज़ें करके इस वीक को सेलिब्रेट किया जाता है और पूरे दुनिया में सेम डेट में सेलिब्रेट किया जाता है। मीन्स अलग-अलग दिन में सेम हर जगह ये डे मनाए जाते हैं। वैलेंटाइंस डे 14 फेब को मनाया जाता है, यानी 14 फरवरी को वैलेंटाइंस डे मनाया जाता है। और अब हम ये जानेंगे कि वैलेंटाइंस डे क्यों मनाया जाता है। सो वैलेंटाइंस डे मनाने का एक स्पेशल रीज़न ये है कि एक लड़का और लड़की जो एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, या फिर एक लड़का जो किसी लड़की से मोहब्बत करता है लेकिन उसको इस लड़की की फीलिंग नहीं मालूम है। सो इस प्रेमी की फीलिंग उस लड़की को नहीं मालूम है, तो आज के दिन मतलब कि 14 फरवरी को वो उस इंसान को प्रपोज़ करते हैं, उस इंसान को अपनी फीलिंग्स ज़ाहिर करते हैं और उनको अपनी दिल की बात बताते हैं कि मुझे आपसे मोहब्बत है, प्यार व्यार है। सो तब एक दोनों, एक लड़का लड़की एक दूसरे की बात समझ करके अपने प्यार के इजहार करके तब वो एक लव स्टोरी जो है आगे लॉन्ग रिलेशनशिप बनाने की कोशिश करते हैं। मतलब कि वहाँ से उनका जो लव स्टोरी है वहाँ से वो चालू होता है और वो एक दूसरे से कंटिन्यूसली मोहब्बत करते रहें, ऐसी उम्मीद लगाकर वो आज के दिन एक दूसरे को प्रपोज़ करते हैं और तब से उनका जो लव स्टोरी है वो आगे बढ़ता है। सो valentine's डे 14 फेब को मनाया जाता है और इसमें एक लड़का लड़की एक दूसरे को मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत की इजहार, मोहब्बत का जो फीलिंग है वो एक दूसरे के सामने लाते हैं और तब से वो मोहब्बत का जो फीलिंग और मोहब्बत का जो रिलेशनशिप है वो कंटिन्यू करने की कोशिश में लगे रहते हैं। इसे वैलेंटाइंस डे मनाया जाता है। अब वैलेंटाइंस डे क्यों मनाया जाता है, इसका इतिहास क्या है, मतलब इसकी हिस्ट्री क्या है, किस वजह से वैलेंटाइंस डे स्टार्ट हुआ। तो चलिए जानते हैं वैलेंटाइंस डे क्यों स्टार्ट हुआ, वैलेंटाइंस डे क्यों मनाया जाता है। सो वैलेंटाइंस डे को मनाने के हिसाब से ये कहा जाता है कि रोम में एक एम्परर थे जिनका नाम था एम्परर द क्लाउडियस सेकंड, और उस टाइम में बहुत सारे अनपॉपुलर ब्लडी ब्लडी कैंपेन भी चल रहे थे और उसके साथ ही साथ क्रिश्चियनिटी पर प्रोसिक्यूशन भी किया जा रहा था, मतलब क्रिश्चियनिटी को सताया जा रहा था, क्योंकि क्रिश्चियनिटी ये जो रिलीजन है उस टाइम पे नया नया स्थापित हुआ था, उस टाइम नया नया फॉलो किया जा रहा था रिलीजन, सो उनको सताया जा रहा था। सो जो एम्परर थे क्लाउडियस सेकंड, उनको अपनी आर्मी बॉन्ड बहुत ही मजबूत करनी थी, लेकिन उस टाइम में आर्मी लीग में कोई ज़्यादा मिलिट्रीज नहीं आ रहे थे, मतलब कि कोई ज़्यादा ज्वाइंट नहीं हो रहे थे। तो एम्परर क्लाउडियस सेकंड उनको, उनका मानना था कि आर्मी जो है वो इसलिए नहीं आ रहे क्योंकि उनको बीवी बच्चे से उनको ज़्यादा लगाव है, उनको ज़्यादा लगाव की होने से अपने मौत का खतरा है, तो इसलिए वो लोग ज़्यादा आर्मी में ज्वाइंट नहीं हो रहे थे। तो इसके चलते एम्परर जो है क्लाउडियस सेकंड, उन्होंने एंगेजमेंट, मैरिज ये सारी चीज़ों को बैन कर दिया।
ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आर्मी में आ सके और आर्मी का जो बॉन्ड है वो मजबूत हो सके। इसको देखते हुए जो संत थे, मतलब कि सेंट वैलेंटाइन, वो एक ऐसे लेजेंड थे जो उस टाइम क्रिश्चियनिटी रिलीजन को फॉलो करते थे। क्रिश्चियनिटी रिलीजन को फॉलो करते वक्त जब उन्होंने देखा कि एम्परर क्लाउडियस सेकंड ने एंगेजमेंट और मैरिज ये सब चीज़ों को बैन कर दिया है, तो उनको ये इनजस्टिस लगी और उन्होंने चोरी छुपे रोम में शादी इंगेजमेंट को जारी रखा। जब ये बात एम्परर क्लाउडियस सेकंड को पता चली तो उन्हें गुस्सा आया और उन्होंने सेंट वैलेंटाइन को बुलाया और उनको जेल में बंद कर दिया। जेल में बंद करने वक्त जब जो जेलर थे उनकी बेटी जो थी, उनकी बेटी का आँख नहीं था, मतलब कि वो अंधी थी, वो देख नहीं पाती थी। तो उन्होंने अपनी बेटी को ठीक करने के बारे में सेंट वैलेंटाइन को कहा। जब सेंट वैलेंटाइन ने जेलर की बेटी का आँख ठीक कर दिया, तब जेलर की बेटी और सेंट वैलेंटाइन के अंदर प्यार और फ्रेंडशिप की एक रिलेशन जो है वो चालू हो गई, मतलब कि एक जो रिलेशन और एक स्टोरी है वो पनपने लगी। तो इसको ये जो बात है क्लाउडियस एम्परर सेकंड को पता चली, तब क्लाउडियस एम्परर सेकंड ने सेंट वैलेंटाइन को मरने का हुक्म दिया, मतलब कि उनको मार डालने का हुक्म दिया। मार डालने के हुक्म से पहले सेंट वैलेंटाइन ने जेलर की बेटी को एक लेटर लिखा और उस लेटर में सबसे लास्ट में लिखा था फ्रॉम योर वैलेंटाइन, मतलब कि तुम्हारे वैलेंटाइन की तरफ से। सो ये जो वर्ड है फ्रॉम योर वैलेंटाइन, आज भी ये वर्ड यूज़ किया जाता है जब एक लड़का लड़की एक दूसरे को प्रपोज़ करते हैं, उनको लेटर लिखते हैं, तब नीचे लिखा होता है फ्रॉम योर वैलेंटाइन. लेकिन ये जो स्टोरी है ये बहुत ही दर्दनाक थी, ये लव से बिल्कुल भी एसोसिएट नहीं करती थी। तब इसको देखते हुए जेफरी चौसर एक पहले इंसान थे जिन्होंने 1375 को एक अपनी बुक लिखी थी जिसका नाम था पार्लियामेंट ऑफ फाउल्स। उसमें 14 फेब को एक रोमांटिक डे माना गया, क्योंकि इंग्लैंड और फ्रांस में बर्ड्स की मीटिंग 14 फेब को होती थी, मतलब कि यहाँ पे इस दिन में एक कंट्री दूसरे कंट्री के बर्ड्स एक दूसरे से मिलते थे और इसको एक रोमांटिक साइन माना गया। तब से 14 फेब को एक रोमांटिक डे माना गया और फिर एटीन सेंचुरी तक सारे सोशल जो स्टडीज़ जो स्टूडेंट्स थे, सोशल स्टूडेंट्स थे, उन्होंने एक दूसरे को लव का टोकन, लेटर्स, फ्लावर्स और इस तरह से अपने प्यार का प्रपोज़ल जाहिर करना शुरू कर दिया। इसलिए 14 फेब को वैलेंटाइंस डे माना गया।
सो गाइस I hope आपको ये वीडियो का टॉपिक समझ में आ गया होगा और ऐसे वीडियोस ऐसे ही टॉपिक्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। Good bye.